मुंगेर लोकसभा में सीधा साफ पता चलता है यहाँ पे कि ललन बाबू के टक्कर में यहाँ पे कोई नहीं आने वाले या कोई उम्मीदवार उनके टक्कर में, चाहे घर के बेटा हो या घर के नेता है, कोई भी नहीं हो।
उम्मीदवार भी नहीं है।
अगले पंचवर्षीय में बीना देवी जी, श्रीमती बीना देवी जी यहाँ पे आए थे, कोई काम यहाँ पे नहीं किए थे। राजीव रंजन उर्फ ललन बाबू के जैसा ना ही कोई रोजगार दिए हैं यहाँ पे और ना ही कोई काम किए हैं यहाँ पे। नमस्कार, मैं हूं विपुल कुमार, आप देख रहे हैं fatafatnews. अभी मैं मुंगेर लोकसभा के हलसी प्रखंड में हूँ, जो कि मेरे साथ यहाँ पे हलसी प्रखंड के जदयू अध्यक्ष हैं, यहाँ पे प्रखंड अध्यक्ष मुन्नी महतो जी मेरे साथ हैं। सबसे पहले आपका नमस्कार fatafatnews में।
बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ मेरा राजीव रंजन मुन्नी के नाम से सब लोग जानते हैं, जदयू प्रखंड अध्यक्ष हलसी हैं।
क्या नाम है आपका? अच्छा, तो क्या मुंगेर में अभी लोकसभा का चुनाव आने वाला है 2024 में, क्या राय है आपका?
राय जब यहाँ तो लोकसभा का चुनाव आने वाला है, यहाँ जनता का सबसे बड़ा राय होगा यहाँ, और जनता विकास खोजती है और विकास यहाँ माननीय नीतीश कुमार जी और माननीय ललन बाबू जो है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और वर्तमान में भी लोकसभा के सांसद हैं।
तो बहुत लोग तो बोल रहा है कि अभी लखीसराय से गिरिराज सिंह आएंगे, घर का बेटा है, तो क्या कहिएगा उन पे?
घर का बेटा एक बार तो आए थे यहाँ, घर का बेटा थे यहाँ, बगल के ही थे हमारे बीना देवी, यहाँ श्रीमती बीना देवी जी पाँच साल रहे यहाँ, तो पता भी नहीं चला उनका फंड भी बांटा या लखीसराय में यहाँ कहीं कहीं इक्का दुक्का गांव गया होगा यहाँ। लेकिन जब से माननीय ललन बाबू यहाँ आए हैं, पाँच साल वो सांसद नहीं भी रहे यहाँ, लेकिन उनका विकास कार्य यहाँ लखीसराय में जो है नहीं हुआ, उन्हीं के द्वारा जो किया गया था और अभी भी काम कर रहे हैं यहाँ।
तो अभी तो हम ये भनपुरा पंचायत के ठेकही गांव में गए तो वहाँ के जनता बहुत नाखुश थे वहाँ का।
हाँ, ठेकही गांव एक्चुअली है, ठेकही गांव का कुछ टेक्निकल फॉल्ट था, उसका टेंडर शेखपुरा तरफ से हुआ था। पहले जो है यहाँ दो भाग में आरईओ को ट-, डाला गया था, जो एक भाग था यहाँ शेखपुरा में ही चलता था आरईओ वन, यहाँ आरईओ टू जो जब हुआ यहाँ तो आरडब्ल्यूडी जो है लखीसराय हुआ है। तो कुछ टेक्निकल फॉल्ट था कि वो लोग यहाँ शेखपुरा से वहाँ कार्य हुआ था यहाँ, और कार्य होने के दरमियान में परिवारवाद उस रोड में लग गया था। परिवारवाद लगने के कारण जो है वह टोटल पेपर यहाँ जब तक आप कोई कार्य को कोई हो गया यहाँ तो कार्य जब तक ठेकेदार को यहाँ सिलेंडर या ब्लैक लिस्टेड नहीं किया जाएगा यहाँ, उसके बाद पुनः उस रोड को ना तो रीटेंडर आप कर सकते हैं ना कोई कार्य कर सकते हैं। लेकिन माननीय सांसद महोदय के द्वारा जो है उसका डीपीआर बन के यहाँ स्वीकृति के लिए चला गया है और एक दो महीना में यहाँ उसका काम भी प्रारंभ, स्वीकृति जैसी हुआ टेंडर प्रक्रिया करके उसका काम प्रारंभ कर दिया जाएगा।
तो यहाँ पे हलसी प्रखंड में अभी लगभग ललन बाबू का क्षेत्र भ्रमण हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है?
विधायक से ज़्यादा क्षेत्र भ्रमण करते हैं सांसद महोदय, जब मौका मिलता है उनको। यहाँ एक चीज़ है कि देखिए पार्लियामेंट है, हाँ पार्लियामेंट में जाना जरूरी है। यहाँ आज हमारे सांसद महोदय को पार्लियामेंट में जो बोलते हैं तो पूरे भारत सुनता है, उस शेर के तरह दहाड़ते हैं यहाँ। और आदरणीय प्रधानमंत्री जी यहाँ सिर्फ ढकोसला किए 2014 से लेकर 24 तक में, वो दो चौबीस आने वाला है और 9 साल का वो बेमिसाल का नारा दे रहे हैं। वो हर बार चुनाव आता है तो अपने बात को बोलते हैं और चुनाव खत्म हो जाता है तो ये उनके जो है एक गृह मंत्री यहाँ जो कि कभी पूर्णिया में बिना एयरपोर्ट के एयरपोर्ट पर यहाँ हवाई जहाज चढ़ा देते हैं, कभी मान आदरणीय प्रधानमंत्री जी यहाँ आएंगे दरभंगा में कहेंगे एम्स बन गया और इलाज करवाना है, तो वे लोग जुमलाबाजी करते हैं। दूसरा चीज़ है यहाँ कि उन्होंने 2014 में यहाँ कहे थे, यहाँ उनका अभी भी आप लोग पत्रकार महोदय हैं यहाँ और आप लोग के ही माध्यम से हम लोगों का बात जाता है, नहीं तो गोदी मीडिया जो है ना सिर्फ बिका हुआ है, वो किसी का न्यूज नहीं चलाएगा यहाँ दूसरे को, सिर्फ उसका दिन रात मोदी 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 करना उसका काम बन गया। दूसरा चीज है कि मोदी जी जब से यहाँ आए हैं तो सिर्फ वादा करते हैं और वादा करके यहाँ वो काम कभी नहीं कहे। बोले थे कि 2 करोड़ रोजगार देंगे हर प्रत्येक वर्ष, 9 साल बीत गया यहाँ। बता दीजिए, आप भी युवा हैं, आप भी क्षेत्र में जाते हैं, कितने युवा को रोजगार दिए?
तेजस्वी यादव जी तो भी बोले थे कि बिहार में इतने स्टूडेंट लोग को रोजगार देंगे, तो वो भी तो रोजगार नहीं दिए हैं।
हाँ, अभी 2 लाख शिक्षक का है, फिर अभी 11,000 अभी फॉर्म भरा रहा है, फिर 70,000 अक्टूबर में शिक्षक का बहाली आने वाला है, बिहार पुलिस का एग्जाम चल रहा है। तो प्रक्रिया है कि यहाँ जब से यहाँ शुरुआत हुआ है, हमारी सरकार जो वादा करती है, वादा नीतीश कुमार 2010 से 15 में भी वादा किए थे, यहाँ शुरू में आए थे, बोले थे रोड बनवाएंगे तो प्रत्येक गांव लगभग, अगर इक्का दुक्का गांव कहीं विवाद में है तो बचा हुआ है, लेकिन प्रत्येक जगह रोड बनवाए। बोले बिजली जाएगा, बिजली दिए यहाँ। नल जल योजना का है प्रत्येक घर में पहुंचाएंगे, नल जल का योजना दिए। तो हमारे माननीय नेता जो है बोलते हैं और काम करते हैं, वादा करके जो है हमारे सांसद महोदय ललन बाबू जो कहते हैं वो काम करते हैं। वे विकास पुरुष के नाम से जानते हैं। लखीसराय में अगर उनका बोर्ड लगना शुरू होगा तो कहीं वंचित नहीं रहेगा, यहाँ प्रत्येक गांव में उनका बोर्ड लगेगा। यहाँ वो माननीय विधायक जी जैसा नहीं है यहाँ चालबाज यहाँ कि यहाँ बोर्डो लेके माननीय मुख्यमंत्री जी कर देंगे शिलान्यास और वो बोर्ड लगाएंगे, यहाँ बोर्ड रखेंगे अपना गाड़ी में और जाके नारियल फोड़ के चल जाएंगे यहाँ। तो ऐसे नहीं होता है, काम कीजिए यहाँ, काम
मुंगेर लोकसभा में सीधा साफ पता चलता है यहाँ पे कि ललन बाबू के टक्कर में यहाँ पे कोई नहीं आने वाले या कोई उम्मीदवार उनके टक्कर में जाए, घर के बेटा हो या घर के नेता है, कोई भी नहीं हो।
उम्मीदवार भी नहीं है।
अगले पंचवर्षीय में बीना देवी जी, श्रीमती बीना देवी जी यहाँ पे आए थे, कोई काम यहाँ पे नहीं किए थे। राजीव रंजन उर्फ ललन बाबू के जैसा ना ही कोई रोजगार दिए हैं यहाँ पे और ना ही कोई काम किए हैं यहाँ पे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम मसूदन महतो है।
ललन बाबू को वोट देते हैं आप लोग?
हाँ, ललन बाबू को देना, विकास पुरुष है वो, मुंगेर लोकसभा का संसद है और अभी तक पूरे बिहार में ऐसा संसद नहीं मिलेगा। दिया बार के खोलेगा, ललन सिंह जैसा संसद नहीं मिलेगा। एक दूसरा नंबर ये पूछिए कि पूरे हलसी में कौन सा रोड बचा हुआ है, कौन सा गांव बचा हुआ जो कि रोड नहीं गया है।
तो अभी तो लगभग बहुत बैरामा तरफ भी इधर गेरुआ पुरसंडा पंचायत में बहुत लोग बोल रहा है कि ये रोडवा बनवा दीजिए, वो रोडवा बनवा दीजिए।
तो अभी देख लीजिए वहाँ काम शुरू है।
प्रत्येक जगह अगले महीना में 102 रोड का एक साथ टेंडर होने वाला है। तो समझिए कि एक साथ यहाँ पूरे बिहार में, यहाँ ये देख लीजिए कि यहाँ जाके पता कर लीजिए कि एक साथ कहीं 102 रोड में जब काम तक चालू होगा। गेरुआ पुरसंडापात की बात, पंचायत की बात करते हैं तो कुछ रिपेयर भी हुआ है, काम भी चल रहा है। गेरुआ पुरसंडा रोड में खैरमा से सिलवे, सिलवे में रोड नहीं गया था, दो दो तीन तीन रोड चला गया है यहाँ। तो गेरुआ पुरसंडा इतना, आप तो गेरुआ पुरसंडा की बात करते हैं, गेरुआ पुरसंडा इतना रोड बना है कहाँ यहाँ?
तो खैरमा से जो सिलवे रोड गया है वो रोड खैरमा सिलवे इतना टूटा है कि घुटना तक उसमें मिट्टी और कीचड़ है, वो जाता है तो अधिक मंझबे होते हुए जाता है।
खैरमा और सिलवे जो गया है उसका टेंडर भी हो गया है। अब ठेकेदार उसका संवेदक का जो है काम है, सरकार का काम है टेंडर करवा देना। और ठेकेदार अब अभी बरसात का समय है, सब जगह फसल लगा हुआ है तो फसल बर्बाद करके तो लगा नहीं सकते हैं, लेकिन देखिएगा यहाँ कि जैसा ही फसल कटेगा उसमें काम चालू होगा, क्योंकि उसका टेंडर हो गया, हम उसका जान रहे हैं उसको यहाँ।
हलसी प्रखंड में ललन बाबू इधर कब आने वाले हैं?
ये उनका कार्यक्रम है बराबर, अभी तो कुछ दिन पहले आए थे यहाँ, जब भी उनको मौका मिलता है तो लखीसराय का प्राथमिकता देते हैं और लखीसराय में आते हैं और प्रत्येक लोगों से मिलते हैं। और पटना जब भी रहते हैं 8 से 11 लखीसराय के नाम पर, उनके क्षेत्र के नाम पर जो भी चला जाता है उनके लिए दरवाज़ा खुला रहता है। और वहाँ जैसे ही जाते हैं उनका उनका काम है बरगलाना नहीं, यहाँ उनका काम है फैसला, बस उनके पास गया और फैसला उसी दिन, मतलब काम उसी दिन कर देना है, फैसला ऑन द स्पॉट करते हैं।
ललन बाबू जैसा विकास पुरुष मुंगेर लोकसभा में कोई नहीं है। यहाँ पे सिर्फ साफ तौर पे पता चलता है कि ललन बाबू के टक्कर में कोई यहाँ पे नहीं आने वाले हैं, चाहे वो घर का नेता हो या घर का बेटा है। तो आप देखते रहिए fatafatnews। जय भारत।